सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि colonoscopy या बड़ी आंत की कब जरूरत पड़ती है। colonoscopy की जांच की सबसे पहले जरूरत पड़ती है अगर आपको लंबे समय से डायरिया की शिकायत है। डायरिया से मेरा मतलब है लूज मोशंस हैं। अगर आपको लूज मोशंस होते हैं तो लूज मोशंस में आपको सफ़ेद आंव आ सकती है, आपको पीली आंव आ सकती है, आपको खूनी पेचिश हो सकती है। अगर ये तीनों स्थितियां हैं तो आपको colonoscopy की जांच की ज़रूरत है। जैसा आप समझते हैं कि डायरिया की जो समस्या है या लेट्रिन बार-बार आने की जो समस्या है, ये बेसिकली बड़ी आंत से होती है, क्योंकि बड़ी आंत ही वो जगह है पाचन तंत्र की जिसमें कि लेट्रिन इकट्ठी होती है और बाहर निकलती है। अगर आपको बार-बार लेट्रिन जाने की शिकायत है या आपको ऐसा लगता है कि इसमें सफ़ेद आंव है या इसमें पीली आंव है या खून है, तो आपको colonoscopy की जांच की ज़रूरत है। नंबर दो, नंबर दो पर आता है अगर आपको बहुत लंबे समय से कब्जियत की शिकायत है, आपको ऐसा है कि आपको एक एक दो दो दिन लेट्रिन होती ही नहीं है, आपको दो दो तीन तीन के बाद कुछ ना कुछ दवा या चूरन या उस तरह की दवाइयाँ लेने से लेट्रिन अगर होती है तो आपको colonoscopy की जांच की ज़रूरत है, जिससे ये देखा जा सके कि आपकी बड़ी आंत में कहीं कोई रुकावट तो नहीं है, कहीं बड़ी आंत में कोई सकरापन तो नहीं है, या बड़ी आंत में कोई ऐसा अवरोध तो नहीं है जिसके चलते लेट्रिन को बाहर निकलने में प्रॉब्लम हो रही है। तो दूसरी समस्या जिसमें हम जांच की आवश्यकता समझते हैं, ये बेसिकली कब्जियत है। नंबर तीन, अगर आपको लेट्रिन में किसी भी किस्म का खून आता है, अगर आपको लाल रंग का खून आता है जो लेट्रिन में मिक्स होके आता है, लेट्रिन में सेपरेट आता है या बूंद-बूंद आता है, तो भी आपको बड़ी आंत की जरूरत है कि इस खून आने का स्रोत क्या है। अगर आपको काले रंग की लेट्रिन होती है, इसका मतलब यह है कि ये पुराना खून है, तो भी आपको बड़ी आंत की जांच की जरूरत है या colonoscopy की जांच की जरूरत है, क्योंकि जो बड़ी आंत है वो करीब करीब एक मीटर लंबी होती है, जिसके चार हिस्से हैं। एक हमारा कहलाता है सिग्मॉइड या रेक्टोसिग्मॉइड, एक कहलाता है डिसेंडिंग कोलन, एक कहलाता है ट्रांसवर्स कोलन और एक कहला, कहलाता है असेंडिंग कोलन। अगर ये खून असेंडिंग कोलन या सीकम से आ रहा है तो जो लेट्रिन है वो काले रंग की हो जाएगी या गहरे कत्था रंग की हो जाएगी। तो अगर आपकी लेट्रिन गहरे काले रंग की है, कत्था रंग की है या उसमें ताज़ा खून आ रहा है तो आपको colonoscopy की जांच की जरूरत है। नंबर चार, अगर बार-बार जांचों में ऐसा पता लगता है कि आपको खून की कमी रहती है, है ना, आपका लगातार जो खून है वो 6 ग्राम, 7 ग्राम, 8 ग्राम, जबकि आपको और कोई दूसरी परेशानी नहीं है, जबकि आप ऐसा समझते हैं कि आपकी लेट्रिन भी एकदम ठीक हो रही है, तो कभी-कभी डॉक्टर आपकी लेट्रिन की जांच करा के ये देखते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपकी लेट्रिन में छिपा हुआ खून जा रहा है। ये जो टेस्ट का को किया जाता है लेट्रिन का, इसे फीकल ऑकल्ट ब्लड टेस्ट कहते हैं।
इसमें अगर ऑकल्ट ब्लड पॉजिटिव है, इसका मतलब यह है कि लेट्रिन भले ही पीले रंग की आ रही हो लेकिन उसमें शायद छिपा हुआ खून जा रहा है। अगर ऐसी स्थिति है तो हमें फिर colonoscopy की जांच करने की आवश्यकता होती है बड़ी आंत को यह देखने के लिए कि बड़ी आंत में कोई ऐसी जगह तो नहीं है जहां से खून लीक कर रहा है, कहीं बड़ी आंत में कोई घाव तो नहीं है, बड़ी आंत में कोई नस तो नहीं है, बड़ी आंत में अल्सर्स तो नहीं है, टीबी जैसी कोई बीमारी तो नहीं है, कोई गांठ तो नहीं है या कोई पॉलिप तो नहीं है जहां से बार बार खून लीक कर रहा है। तो अगर आपको खून की कमी रहती है, आपका फीकल ऑकल्ट ब्लड पॉजिटिव है, तो आपको colonoscopy कराने की सलाह दी जाती है। नंबर पांचवा, अगर कुछ ऐसा होता है कि आप बिल्कुल ठीक थे बट अचानक से आपकी लेटरिन की समस्या चालू हो जाती है, जैसे आप दो महीने तक पहले बिल्कुल ठीक थे लेकिन आपको अचानक से कब्जियत की प्रॉब्लम चालू हो जाती है, या अचानक से आपको ऐसा होता है कि कभी लेटरिन टाइट हो रही है, कभी ढीली हो रही है, कभी टाइट हो रही, कभी ढीली हो रही, या अल्टरनेट डायरिया कॉन्स्टिपेशन होने लगता है, तो इस स्थिति में आपको बड़ी आंत की जांच की जरूरत है कि इसमें कहीं कोई बीमारी तो नहीं बन रही है। छठवां जो प्रश्न आता है वो आता है कि अगर आपकी कोई दूसरी जांच हुई, से फॉर एग्जांपल आपका एक अल्ट्रासाउंड हुआ, आपका एक सीटी स्कैन हुआ, इन जांचों में कहीं कोई ऐसा अंदेशा निकलता है कि आपकी बड़ी आंत में कहीं कोई गांठ तो नहीं है या बड़ी आंत में कोई बीमारी तो नहीं बन रही है। जैसे सीटी स्कैन ने कहा कि आपकी बड़ी आंत में इसकी वॉल थिकनेस है या इसमें गांठ होने की संभावना है या इसमें अल्सरेशंस होने की संभावना है, तो इन परिस्थितियों में colonoscopy की जांच करे करके उसे स्पष्ट करना पड़ता है कि वास्तव में आपकी बड़ी आंत में अंदरूनी तौर पर क्या प्रॉब्लम है। एंड आखिरी बात, अगर बिना किसी कारण के आपका वजन कम हो रहा है, समस्त जांचों के बावजूद ये पता नहीं लग पा रहा है कि आपका वजन क्यों कम हो रहा है, ऐसी परिस्थितियों में बड़ी आंत की जांच या colonoscopy की जांच की जरूरत पड़ती है ताकि ये देखा जा सके कि कहीं इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहां तक हमारे देश का सवाल है या हमारे इस क्षेत्र का सवाल है, यहां सबसे ज्यादा कॉमन बीमारियां कौन सी हैं? नंबर एक, हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा कॉमन है बड़ी आंत में टीबी की बीमारी, सीकम में या आइलियोसीकल ट्यूबरकुलोसिस या असेंडिंग कोलन में ट्यूबरकुलोसिस। सबसे ज़्यादा जो जांचों की जरूरत पड़ती है वो हमें पड़ती है बड़ी आंत की टीबी की बीमारी के लिए। नंबर दो, सबसे नंबर दो पर जो जरूरत पड़ती है वो पड़ती है बड़ी आंत में गांठ या बड़ी आंत के कैंसर के लिए। नंबर तीन, हमें जरूरत पड़ती है अगर बार बार खून आता है, जैसे अल्सरेटिव कोलाइटिस नाम की बीमारी, इंटरनल हेमरॉइड के नाम की बीमारी, सॉलिड रेक्टल अल्सर सिंड्रोम या even for that matter infective colitis, इनमें भी हमें जरूरत पड़ती है बड़ी आंत या colonoscopy की जरूरत है। फिर अगर आपको बार बार अल्टरनेट डायरिया कॉन्स्टिपेशन या डायरिया या कॉन्स्टिपेशन है, जिसे हमारी भाषा में इरिटेबल बावल सिंड्रोम कहा जाता है, तो इरिटेबल बावल सिंड्रोम को कंफर्म करने के लिए नहीं, और किसी बीमारी को एक्सक्लूड करने के लिए हमें colonoscopy की जांच की जरूरत पड़ती है। एंड आखिरी में अगर आपका खून बार-बार कम हो रहा है, जैसा मैंने पहले भी कहा, वो इस चीज का संकेत है कि कहीं से खून लीक कर रहा है, तो हमें फिर बड़ी आंत की जांच की जरूरत पड़ती है। तो colonoscopy नितांत ही जरूरी जांच है जो बहुत सारी समस्याओं का निदान करती है, बहुत सारी समस्याओं को पहचानती है, और अगर इन बीमारियों को पहचाना जा सके तो मेरा ऐसा सोचना है कि इनका समुचित निदान कर इनसे छुटकारा पाया जा सकता है।